हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? आई होप कि सभी अच्छे होंगे। तो आज की इस वीडियो में हम क्लास थर्ड की हिंदी की बुक VEENA का चैप्टर फोर पढ़ेंगे। तो चैप्टर फोर है बया हमारी चिड़िया रानी, यानी कि ये जो चैप्टर है इसमें बया जो चिड़िया है उसके बारे में बताया गया है। तो चलिए देखते हैं कि इसके बारे में इस चैप्टर में क्या-क्या बताया गया है। तो शुरू करते हैं। तो ये कविता है, तो आप मेरे साथ इस कविता को पढ़ेंगे, तो बहुत ध्यान से पढ़ेंगे। बया हमारी चिड़िया रानी, तिनके लाकर महल बनाती, ऊंची डाली पर लटकाती, खेतों से फिर दाना लाती, नदियों से भर लाती पानी। तुझको दूर न जाने देंगे, दानों से आंगन भर देंगे, और हौज में भर देंगे हम मीठा मीठा ठंडा पानी। फिर अंडे सेएगी तू जब, निकलेंगे नन्हे बच्चे तब, हम आकर बारी बारी से कर लेंगे उनकी निगरानी। फिर जब उनके पर निकलेंगे, उड़ जाएंगे बया बनेंगे, हम तब तेरे पास रहेंगे, तू मत रोना चिड़िया रानी। तो इसे लिखा है कवित्री महादेवी वर्मा ने। तो अब हम इसको देखते हैं कि क्या-क्या बातें इसके बारे में कही गई हैं। तो बया जो चिड़िया है वो तिनके लाकर, यानी कि इधर-उधर से, बाग बगीचों से, पेड़ पौधों से छोटे-छोटे तिनके लाकर अपना घोंसला बनाती है। तो इसके घोंसले को क्या कहा गया है, तो यहाँ देख सकते हैं ये बया पक्षी का महल यानी कि घोंसला है। ऊंची डाली पर लटकाती है पौधों पर, ये जो पेड़ हैं इन पर कहाँ लटकाती है, जो ऊंची डालियाँ होती है उस पर अपने घोंसले को लटकाती है। खेतों से फिर दाना लाती, नदियों से भर लाती पानी। तब जो इसके बच्चे हैं उनके लिए खेतों से दाना चुन कर लाती है और उनके पीने के लिए नदियों से, झीलों से, नहरों से, तो इन सभी जगह से वो पानी लेकर आती है। तुझको दूर न जाने देंगे, दानों से आंगन भर देंगे। अब आगे कवित्री कहती है कि तुझको हम अपने से दूर नहीं जाने देंगे, तेरे लिए दानों से, यानी कि सभी जगह तेरे लिए दानों से आंगन भर देंगे और हौज में, और इस चिड़िया पक्षी के लिए, यानी कि ये जो चिड़िया है इसके लिए हौज में, हौज एक ऐसी जगह होती है जिसमें पानी भरा हुआ होता है, तो उसमें हम पक्षी के लिए पीने के लिए पानी भर देंगे। तो इसमें हम कैसा पानी देंगे, मीठा मीठा ठंडा पानी, जो कि मीठा भी होगा और ठंडा भी होगा। फिर अंडे सेएगी तू जब, अब आगे कवित्री कहती हैं कि जब तू अपने अंडों को सेएगी, जब उनसे बच्चे निकलेंगे, तब हम बारी-बारी से आकर उनकी देख रेख कर लेंगे, निगरानी यानी कि उनकी देख रेख कर लेंगे। फिर जब उनके पर निकलेंगे, जब वो जो छोटे पक्षी हैं उनके पर निकलेंगे यानी कि पंख निकलेंगे, उड़ जाएंगे, बया बनेंगे, यानी कि जब वो बड़े हो जाएंगे, बड़े होकर तुम्हारी ही तरह बया पक्षी बन जाएंगे और उड़ जाएंगे, तब हम, जो कवित्री हैं वो कहती हैं कि हम तब तेरे पास रहेंगे, यानी कि जो तेरे बच्चे हैं वो तो उड़ जाएंगे, लेकिन तू ये सोचकर मत रोना क्योंकि हम तब तेरे पास ही रहेंगे। तो आई होप आपको ये जो कविता है वो अच्छे से समझ आ गई होगी। तो अब हम इस कविता के क्वेश्चन आंसर सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर बातचीत के लिए है, यानी कि आपको डिस्कस करना है आपस में। चित्र में क्या क्या दिखाई दे रहा है, तो यहाँ देख सकते हैं, यहाँ पर बया पक्षी का ये चित्र है, यहाँ पर घोंसला है, तो इसमें आपको और क्या क्या चीज़ें दिखाई दे रही हैं। तो देख सकते हैं ये क्या है, ये बादल हैं, यहाँ पर ये डाल है पेड़ की और इस पर क्या है, पत्तियाँ हैं। उसके बाद में देख सकते हैं ये क्या है, ये है बया चिड़िया का घोंसला और यहाँ पर ये बया चिड़िया है, ये माँ है और ये इसके बच्चे हैं। अब यहाँ पर अगला प्रश्न है, यह किस पक्षी का घोंसला है? तो किसका है ये? यह बया चिड़िया का घोंसला है। आपके अनुसार घोंसले में बैठी बया क्या सोच रही होगी? तो आप देख सकते हैं कि माँ है और ये यहाँ पर इसका बच्चा है, तो आपको बताना है घोंसले के अंदर कौन है, बच्चा है, तो ये बैठकर क्या सोच रहा होगा? तो वह अपनी माँ की घोंसले को बनाने में लगी मेहनत के बारे में सोच रही होगी, यानी कि उसकी माँ ने उसकी सुरक्षा के लिए कितनी मेहनत की है, कितनी मेहनत से इस घोंसले को तैयार किया है, उसके खाने के लिए वो दाना पानी लेकर आती है, तो वह बैठकर इन्हीं सभी बातों के बारे में सोच रहा होगा। अब यहाँ पर नेक्स्ट है, आपने चिड़िया अपना घर बनाने के लिए तिनके कहाँ से लाती होगी? तो आप इस तरीके से इसका जवाब दे सकते हैं कि चिड़िया अपना घर बनाने के लिए तिनके खेतों से, बागों से और आसपास के पेड़ों झाड़ियों से लाती होगी, यानी कि जो सूख जाती हैं टहनियाँ उन्हें इकट्ठा करके अपना घोंसला बनाती होगी। अब यहाँ पर अगला प्रश्न पूछा गया है कि आपने किन किन पक्षियों के घोंसले देखे हैं? तो आपने जिस भी पक्षी के घोंसले देखे हैं आपको केवल उन्हीं पक्षियों के नाम लिखने हैं, जैसे कि मोर का घोंसला देखा है मैंने, कबूतर का, गौरैया, कोयल, तीतर आदि। तो आपको वही लिखने हैं जिनके आपने देखे हैं। अब यहाँ पर अगला प्रश्न है, सोचिए और लिखिए, यानी कि यहाँ पर आपको सोच कर लिखना है। बया रानी अपना घर तिनकों से बनाती है। हम अपना घर बनाते समय किन किन वस्तुओं का उपयोग करते हैं, सोच कर लिखिए। यानी कि जिस घर में आप रहते हैं उस घर को बनाने में किन किन वस्तुओं का उपयोग हुआ है, उन वस्तुओं के आपको नाम लिखने हैं। तो घर को बनाने में किन किन चीज़ों का उपयोग होता है, जैसे कि ईंट, सीमेंट, सरिया, रेत, लकड़ी, सीसा, रोड़ी, मिट्टी आदि। अब यहाँ पर नेक्स्ट है, पढ़िए, समझिए और रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। यहाँ पर है बया के काम, यानी कि बया जो चिड़िया है उसके काम है, और यहाँ पर है आपके काम, यानी कि बया कौन-कौन से काम करती है और आप कौन-कौन से काम करते हो। तो जैसे कि बया का काम है दाना लाना अपने बच्चों के लिए, अपने लिए। और बया का क्या काम होता है, घोंसला बनाना। जैसे कि हम घर बनाते हैं, जो हमारे माता-पिता हैं वो घर बनाते हैं, तो वैसे ही जो बया चिड़िया है वो अपने बच्चों के लिए, अपने लिए घोंसला बनाती है। अब यहाँ पर आपको अपने काम लिखने हैं, जैसे कि आप स्कूल के लिए तैयार होते हो तो और आप क्या काम करते हो, तो आप पढ़ने का कार्य करते हो, पढ़ते हो, लिखते हो, खेलना, तो ये सभी आपके काम हैं, आप बच्चों के काम हैं। और बया का क्या काम है, जैसे कि अंडे देना, घोंसले में अंडे देना। तो आपका और क्या काम है, आप क्या-क्या काम करते हो, जैसे कि दोस्तों के काम में उनकी मदद करना, बया का काम है बच्चों को पालना, यानी कि उसके जो छोटे बच्चे होते हैं उनकी सुरक्षा करना, उनकी देखरेख करना, उनके लिए खाने के, खाने का इंतज़ाम करना, रहने का इंतज़ाम करना, ये सभी बया पक्षी के काम हैं। आपका काम यहाँ पर आपको लिखना है, जैसे कि अपने बड़ों के कार्य में सहायता करना, जिस आप किस तरीके से अपने बड़ों की मदद करते हैं उन सभी कार्यों को यहाँ लिख सकते हैं, जैसे कि पौधों में पानी डालना, अपने बड़ों को, अपने दादा दादी इन सभी को अखबार पढ़कर सुनाना आदि। तो ये सभी कार्य आपके होते हैं। अब यहाँ पर है शब्दों का खेल। नीचे दिए गए शब्दों को उलट कर लिखिए, यानी कि आपको उल्टा करके लिखना है और नए शब्दों का आनंद लीजिए। जैसे कि यहाँ पर एक आपको करके दिखाया गया है नदी, तो नदी का हम यदि उल्टा करते हैं तो क्या होगा? दीन। ऐसे ही खीरा का उल्टा करके लिखेंगे तो क्या होगा? राखी। नेक्स्ट है बस, बस का हो जाएगा सब। नीरा, नीरा का होगा रानी। दबा का होगा बाद, रीना का होगा नारी। अब यहाँ पर नेक्स्ट है नीचे लिखे विपरीत अर्थ वाले शब्दों का मिलान कीजिए। तो दूर का विपरीत अर्थ शब्द क्या होगा? दूर का निकट यानी कि पास। ऊंची नीची, रोना, रोना का होगा हंसना और ठंडा का होगा गर्म। अब यहाँ पर नेक्स्ट है नीचे दिए गए शब्दों में से तुक मिलने वाले शब्दों को ढूंढकर लिखिए। तो यहाँ पर एक आपको करके दिखाया गया है, जैसे कि रानी और पानी। तो और यहाँ पर एक टेबल दी गई है, इसमें से आपको देख कर लिखनी है। तो बाकी है यहाँ पर लाती, लाती का हो जाएगा बनाती, लाती बनाती। उसके बाद है आकर लाकर, तो आकर लाकर, कहेंगे रहेंगे। उसके बाद जब और तब। यहाँ पर एक और बच गया, क्या होगा? तिनके जिनके। तो आप इस तरीके से इन शब्दों को लिखेंगे। अब यहाँ पर नेक्स्ट है कविता को पढ़कर पंक्तियाँ पूरी कीजिए। तो यहाँ पर आपको कविता में से देखकर लिखना है। तिनके लाकर लटकाती, तो आप पहले कविता पढ़ेंगे। तो यहाँ पर कविता है बया हमारी चिड़िया रानी तिनके लाकर महल बनाती, ऊंची डाली पर लटकाती। तो क्या लिखना है? तिनके लाकर महल बनाती, ऊंची डाली पर लटकाती। तो यहाँ पर इसी तरीके से लिख देंगे, तिनके लाकर महल बनाती, ऊंची डाली पर लटकाती। अब आगे है तुझको दूर भर देंगे। तो इसी तरीके से कविता से देखना है, तुझको दूर न जाने देंगे, दानों से आंगन भर देंगे। तो इन पंक्तियों को आप पूरी कर लेंगे। अब यहाँ पर नेक्स्ट है, जब एक हो तो वह तिनका कहलाता है और अनेक हो यानी कि एक से ज़्यादा हो तो तिनके कहलाता है। नीचे दिए गए एक वचन शब्दों के बहुवचन रूप लिखिए। तो एक वचन में है तिनका, जिसका बहुवचन होता है तिनके। तो दाना शब्द का बहुवचन होगा दाने, अंडा अंडे, बच्चा बच्चे।
अब यहाँ पर नेक्स्ट है खेल खेल में। तो यहाँ पर देख सकते हैं कविता में आए शब्दों को खोजकर उन पर घेरा लगाइए। तो कविता में कौन कौन से शब्द आए हैं आपको उन पर घेरा लगाना है। तो कविता में एक शब्द है दाना, उसके बाद है सिखाती, चिड़िया, ठंडा, हौज, तिनका, ऊंची डाली, निगरानी, पानी, अंडा। तो इस तरीके से इन पर आप घेरा लगा लेंगे। अब यहाँ पर नेक्स्ट है पाठ में बया रानी नदियों से पानी लाती है। वह नदियों के अतिरिक्त कहाँ कहाँ से पानी लाती होगी, रिक्त स्थानों में लिखिए। तो पाठ में आया शब्द है नदी, यानी कि नदी के बारे में यहाँ बताया गया है कि नदी से जो जो चिड़िया है, नदी से जो चिड़िया है वो पानी लाती है। तो पाठ के अलावा और कहाँ कहाँ से चिड़िया पानी लाती है, तो नल से भी ला सकती है, तालाब से या झील से, झरनों से, घड़ा, गड्ढों में पानी भरा होता है वहाँ से भी ला सकती है, पत्तों पर जो पानी होता है वहाँ से भी चिड़िया पानी लाती है, खेत से जब खेत में पानी भरा होता है तो वहाँ से भी जो चिड़िया है वो पानी लाती है। अब यहाँ पर नेक्स्ट है अपनी मनपसंद चिड़िया का चित्र बनाइए और उसमें रंग भरिए। तो यहाँ पर आपको जो भी चिड़िया आपको पसंद है यहाँ पर उसका चित्र बनाना है और उसमें कलर भी करने हैं, यानी कि रंग भी भरने हैं। अब यहाँ पर नेक्स्ट है आओ बया के लिए घर बनाएं। तो केतकी बया के लिए घर बना रही है, क्रम से बताइए कि उसे क्या पहले करना चाहिए और क्या बाद में। तो यहाँ पर सबसे पहले केतकी ने क्या कहा, केतकी ने सोचा कि उसे बया के लिए घर बनाना चाहिए और उसके बाद उसने क्या करा, तो उसके बाद उसने केतकी ने माँ से गत्ते, कील, कुछ कतरने और कैंची मांगी। तो यहाँ पर कर देंगे नंबर दो। उसके बाद केतकी ने माँ की मदद से एक सुंदर सा घर बनाया, यहाँ पर नंबर तीन। और उसके बाद केतकी ने बया के लिए बनाए घर पर रंग लीपा, यानी कि उस पर रंग कर दिया। उसके बाद उसने क्या किया, केतकी ने चिड़िया के घर को अपने दादाजी की मदद से पेड़ की टहनी पर टांग दिया और फिर क्या किया उसने, नन्ही चिड़िया केतकी के बनाए घर में चली गई। तो इस तरीके से आप इन्हें क्रम संख्या में बताएंगे। अब यहाँ पर है भूल भुलैया। चित्र में दी पक्षियों की भूल भुलैया में घर ढूंढने में चिड़िया के बच्चों की सहायता कीजिए। तो यहाँ पर ये चिड़िया के बच्चे हैं, इन्हें अपने घर जाना है तो वो किस तरीके से जाएंगे, तो जो चिड़िया के बच्चे हैं वो यहाँ से इस तरीके से यहाँ जाएंगे और फिर यहाँ से अपने घर पहुँच जाएंगे। अब यहाँ पर नेक्स्ट है, नीचे दिए गए चित्र को देखकर बताइए कि बया और इस बच्ची के बीच क्या बातचीत हो रही होगी। तो आपको ये सोच कर लिखना है। तो ये कुछ भी बातचीत कर सकती हैं, इस तरीके से भी बातचीत हो सकती है कि ये लड़की कहती है कि बया मैं तुम्हारा घर देखना चाहती हूँ, यानी कि इसे इस पक्षी का घर देखने की इच्छा है। तो ये कह रही होगी कि मैं तुम्हारा घर देखना चाहती हूँ। तो इस पर इस बया चिड़िया ने कहा होगा कि मैं अपना घोंसला पेड़ पर बनाती हूँ, तुम वहाँ पर कैसे चढ़ोगी।
अब यहाँ पर नेक्स्ट है, आइए बनाएं। तो यहाँ पर आपको ये बनाने के लिए दिया गया है, तो आप इसे घर पर बनाएंगे। तो इसके लिए आवश्यक सामग्री की ज़रूरत है, पुराने समाचार पत्र ले सकते हैं या फिर पुराने कैलेंडर। इसके लिए कैंची की आवश्यकता होगी, गोंद चिपकाने के लिए, पुराने बटन लगाने के लिए, स्केच पेन स्केच करने के लिए, रंगीन कागज़ गोल आकार के लिए एक चूड़ी। तो आपको करना क्या है, एक पेपर लेना है और चूड़ी की सहायता से उसे इस तरीके से गोल काट लेना है। फिर इस पेपर को नंबर टू पर देख सकते हैं, इस तरीके से फोल्ड करना है, यानी कि मोड़ लेना है सेंटर से। फिर आपको दूसरा पेपर लेना है, या आप अखबार ले सकते हैं या फिर पुराने कैलेंडर को ले सकते हैं, और उस पर स्केच की सहायता से लाइन खींच लेंगे, जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं लाइन, और जहाँ पर लाइन है वहाँ पर उसी तरीके से प्रत्येक लाइन पर रखते हुए पेपर को मोड़ लेंगे। तो आपको इस तरीके से इस पेपर को मोड़ना है। तो मोड़ने के बाद पेपर आपका इस तरीके से हो जाएगा, ऐसा दिखाई देगा। फिर आपको क्या करना है, जो ये पेपर है इसके बिल्कुल बीच से, जो इसका सेंटर है उसके बीच से इसे मोड़ लेंगे तो दोनों भाग इस तरीके से दिखाई देंगे और बीच में आपको इस तरीके से दिखाई देगा। अब ये जो है मोड़ने के बाद कुछ इस तरीके से पेपर आपका दिखाई देगा। अब आपको क्या करना है, जो आपका गोल पेपर था और आपने उसे बीच से मोड़ा था तो आपको उसमें एक आगे चोंच बनानी होगी। पेपर से, पेपर की सहायता से एक यहाँ पर चोंच बनाएंगे, आंख बनाएंगे और उसके बाद बीच में एक आपको क्या करना है, होल करना है। और उस होल से यानी कि छेद से जो ये आपने पेपर मोड़ा है दूसरा, उसे निकाल लेंगे और दोनों तरफ बराबर कर लेंगे। तो दोनों तरफ बराबर करने के बाद ये जो पेपर है वो इस तरीके से दिखाई देगा और आपकी जो चिड़िया है, जो पक्षी है, वो बनकर तैयार हो जाएगी। तो आप इस तरीके से इस सामग्री की सहायता से यहाँ पर चिड़िया बनाएंगे। अब यहाँ पर नेक्स्ट है बूझो तो जाने। तो यहाँ पर ये कुछ पहेलियाँ हैं जिनके आपको जवाब देने हैं। हरे वस्त्र और लाल चोंच है, यानी कि हरे कपड़े हैं और चोंच कैसी है, लाल है। रटना जिसका काम, यानी कि बोलता ही रहता है। कुतर कुतर कर फल खाता है, लेता हरि का नाम। तो कौन सा पक्षी है, तोता। अब यहाँ पर नेक्स्ट है, कंठ सुरीला रंग से काली, सबके मन को भाती, बैठ पेड़ की डाल पर जो सबको गीत सुनाती। तो ऐसे कौन सा पक्षी है, तो कंठ सुरीला है तो कौन सी पक्षी है, ये है कोयल, जो कि काली होती है लेकिन बहुत सुरीला गाती है, जो सबको बहुत अच्छी लगती है, पेड़ की डाल पर बैठकर सभी को गीत सुनाती है। अब यहाँ पर नेक्स्ट है, बड़े सवेरे घर की छत पर मिलता गांव गांव, काले रंग का पक्षी होता करता कांव कांव। तो कांव कांव कौन करता है, तो कांव कांव कोआ करता है। तो इसका जवाब होगा कोआ। तो ये था आपका चैप्टर फोर। आई होप आपको ये अच्छे से समझ आ गया होगा। तो आप इसे दोबारा से पढ़ेंगे, इसके क्वेश्चन आंसर्स को देखेंगे और लर्न करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट चैप्टर के साथ। If you like this video, please like and share, and if you are new on this channel, please subscribe the channel. Thank you.